Hello friends, welcome to educraze. तो फ्रेंड्स, ये है gk सीरीज़ का पार्ट थ्री। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू इस चैनल पर हैं, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हो। दोनों भी वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैंने जैसे कि पहले भी बताया है कि ये जो सीरीज़ है ये आपके जो आरआरबी, railway, banking, ssc, डीआरडीओ जैसे जो भी exams होते हैं गवर्नमेंट के, उन सभी से gk के क्वेश्चंस को कवर करते हुए इस सीरीज़ को बनाया गया है। तो ये कुछ क्वेश्चंस इस टाइप के हैं कि जो as it is directly exam में पूछे जाते हैं। तो अगर आपको इन क्वेश्चंस का आंसर अगर पता हो तो आप एक सेकंड के अंदर आंसर टिक कर सकते हो, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। तो हम थोड़ा सा सपोर्ट कर देना इस चैनल को, हमारे वर्क को थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए सब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और बाकी वीडियो भी देख लेना जाकर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये है आज का पहला क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कब बनाया गया था? When was the International Monetary Fund created? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए 1945 में, ठीक है। 1945 में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश अपघटन द्वारा होने वाली अपघटन प्रक्रिया डैश है, डैश होने द्वारा होने वाली अपघटन प्रक्रिया है। Photolysis is a decomposition reaction caused by. तो चार ऑप्शन है, इलेक्ट्रिसिटी, मैकेनिकल एनर्जी, लाइट और हीट। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी लाइट। लाइट की वजह से photolysis is a decomposition reaction caused by light. Photolysis जो होता है वो लाइट की वजह से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष शंकुधारी वृक्ष नहीं है? Which of the following trees is not a coniferous tree? Oak, pine, spruce, larch. तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए ओक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ना तो अम्ल है और ना ही क्षार है? Which of the following is neither an acid nor a base? तो इसका सही ऑप्शन है option C K C L. K C L acid भी नहीं है, बेस भी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे हल्की होती है? Which of the following metals is the lightest? तो अगर हम पीरियोडिक टेबल के हिसाब से देखें तो जिसका एटॉमिक नंबर सब में कम होगा, उसका मास सब में कम होगा, तो वो लाइटेस्ट होगा। तो इसमें चारों ऑप्शन में सब में कम एटॉमिक नंबर जो है वो लिथियम का होता है, इसलिए इसका आंसर लिथियम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्कोलेमा वो झिल्ली है जो डैश को कवर करती है। Sarcolemma is the membrane that covers. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मसल फाइबर, ठीक है। सार्कोलेमा जो है वो मसल फाइबर को कवर करती है, मांसपेशीय तंतु को कवर करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने परमाणु की अविभाज्यता के बारे में बताया? Who among the following proposed the indivisibility of an atom? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए डाल्टन।
ठीक है, डाल्टन ने पहली बार एटम की इंडिविजिबिलिटी के बारे में बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया? Where was the session of Indian National Congress which was presided by Mahatma Gandhi led? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बेलगाम। बेलगाम में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सेशन था वो महात्मा गांधी के द्वारा आयोजित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण उच्च प्रतिरोध के साथ नाइक्रोम, कॉन्स्टेंटन, मैंगनीन जैसे मिश्र धातुओं से बना है? Which of the following devices are made of made with alloys like nichrome, constantan, manganin with high resistances? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रेजिस्टर्स। रेजिस्टर्स जो है वो बने होते हैं निक्रोम, कॉन्स्टेंटन, मैंगनीन से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश को प्रकाश का त्यौहार कहा जाता है। Dash is known as the festival of lights. तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा ऑप्शन सी दिवाली। दिवाली को फेस्टिवल ऑफ लाइट्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी को डैश भी कहा जाता है। Vitamin C is also called as, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एस्कॉर्बिक एसिड। तो विटामिन सी का जो नाम है वो है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? Who is the present chief election commissioner of India? तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा सुनील अरोड़ा। ठीक है, सुनील अरोड़ा जी जो हैं वो अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य में गुरु शिखर चोटी स्थित है? In which of the following state is the Guru Shikhar peak located? तो इसका सही आंसर है राजस्थान। राजस्थान में गुरु शिखर पीक स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की उम्र कितनी है? What is the age of retirement of a जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 65। जो रिटायरमेंट की एज होती है सुप्रीम कोर्ट के जज की वो होती है 65 ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया को डैश से प्राप्त दवा से ठीक किया जा सकता है। Malaria can be cured with a drug extracted from. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सिनकोना ट्री। ठीक है, सिनकोना ट्री से मलेरिया के लिए दवाई बनाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वॉइस असिस्टेंट नहीं है? Which of the following is not a voice assistant? तो पफिन, एलेक्सा, सिरी, कॉर्टेना। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए पफिन। पफिन ये वॉइस असिस्टेंट नहीं है। ठीक है, एलेक्सा, सिरी और कॉर्टेना ये वॉइस असिस्टेंट के तौर पर काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने इलेक्ट्रॉन की खोज की? Who among the following discovered the electron? Important question है, कई बार पूछा गया है। इसका आंसर सभी को पता होगा J J Thomson. Option B correct है। जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डूबे हुए पिंड पर पानी द्वारा लगाए जाने वाले उत्प्लावन बल का दूसरा नाम क्या है? What is the other name of the buoyant force exerted by water on an immersed body? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अपथ्रस्ट। मतलब कोई भी बॉडी बॉडी अगर वाटर में रखी जाए तो उस पर एक बॉयंट फोर्स अप्लाई होती है वाटर की तरफ से, जो कि ऊपर के डायरेक्शन में होती है, तो उसे हम दूसरा, उसका दूसरा नाम है अपथ्रस्ट। ठीक है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग के पहले अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? Who among the following was the first chairman of the planning commission? तो इसका सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। प्लानिंग कमीशन के पहले चेयरमैन जवाहरलाल नेहरू थे, क्योंकि प्लानिंग कमीशन का चेयरमैन होता है जो पीएम होते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वही प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन होते हैं। और जवाहरलाल नेहरू जो है वो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे, इसलिए वो प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन भी थे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम मूलतः डैश होते हैं। एंजाइम इज फंडामेंटली, एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम प्रोटीन होते हैं। Enzyme is fundamentally protein. Enzyme क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थायी समिति संसद के प्रत्येक सदन में होती है? Which of the following is are the standing committees in each house of the parliament? Parliament के हर हाउस में कौन सी कमेटी होती है, स्थायी समिति कौन सी होती है? Committee on petitions, committee of privileges, business advisory committee या फिर ऑल ऑफ द ऑप्शंस। तो इसका सही आंसर है option D, committee on petitions, committee of privileges और बिजनेस एडवाइजरी कमेटी। ये तीनों भी कमेटी जो है वो स्टैंडिंग कमेटी होती हैं पार्लियामेंट के हर हाउस में। ठीक है, दोनों भी हाउस में। तो इसका सही आंसर है आंसर ऑप्शन डी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले राष्ट्रमंडल खेल निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किए गए थे? In which of the following countries was the first Commonwealth Games held? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कनाडा। कनाडा में फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं वो आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश में वृद्धि के साथ वाष्पीकरण की दर बढ़ती है। Rate of evaporation increases with increase in. तो एवापोरेशन का रेट इंक्रीज होता है किसके साथ? तो इसका सही आंसर होगा option B, both surface and surface area and temperature. क्योंकि अगर सरफेस एरिया बढ़ेगा तो भी इवापोरेशन बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा तो भी इवापोरेशन बढ़ेगा, तो इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में केवल एक बार ही फूल और फल देता है? तो which of the following bears flowers and fruits only once in its life time? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बनाना। केले का झाड़ जो होता है वो लाइफ में सिर्फ एक ही बार फल देता है, तो इसलिए इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बनाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी नाटक आधे अधूरे के लेखक कौन है? Who is the author of the Hindi play Aadhe Adhure? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मोहन राकेश। ठीक है, आधे अधूरे जो हिंदी प्ले है ये मोहन राकेश ने लिखा है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हैदराबाद निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? On which of the following river banks is Hyderabad located? तो इसका सही आंसर होगा, हाँ, तो इसका सही आंसर है Musi. On which of the following river banks is Hyderabad located? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मूसी। ठीक है, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन हैं? Who is the author of the book India Divided? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद ने इंडिया डिवाइडेड नामक बुक लिखी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कर्वी डैश की कमी के कारण होता है। Scurvy is caused by deficiency of, तो इसका आंसर है option D vitamin C. Vitamin C की कमी की वजह से स्कर्वी की बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अघुलनशील आहारीय रेशा डाइटरी फाइबर का एक उदाहरण है? Which of the following is an example of insoluble dietary fibre? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सेल्यूलोज। सेल्यूलोज जो है वो इनसॉल्यूबल डाइटरी फाइबर का एग्जाम्पल है, मतलब कि अघुलनशील आहारीय रेशा का एक उदाहरण है। कौन? सेल्यूलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केले का वंश विस्तार डैश द्वारा होता है। बनाना इज प्रोपेगेटेड बाय, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सकर्स। बनाना जो बढ़ता है वो किसकी वजह से बढ़ता है? सकर्स की वजह से फैलता है। ठीक है, तो ये था आज का एक ला, लास्ट क्वेश्चन था। बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है और हमारे वर्क को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। तो फ्रेंड्स, ये था हमारे gk सीरीज़ का पार्ट थ्री, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। तो इस सीरीज़ को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी लगती है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को क्रॉस चेक करके अपलोड करना पड़ता है। तो हमारे इस वर्क को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर दो। ठीक है, तो thank you, thank you so much for watching this video.